Hello everyone, welcome back again बेटा। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी WORKSHEET 84। इसमें हमने पढ़ना है पुनरा पुनरावृत्ति ऑफ द्विघात समीकरण। किसकी द्विघात समीकरण के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है, द्विघात, जिसकी घात कितनी हो दो, ठीक है, जिसकी आपकी द्विघात मतलब घात, द्वि मतलब दो, घात मतलब दो, घात मतलब पावर, पावर कितनी हो दो, ठीक है। तो ऐसे इसकी जनरल फॉर्म क्या होती है, x square plus b x plus a zero. दूसरी बात कंडीशन दी है ए ज़ीरो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? अगर ए ज़ीरो हो गया तो एक्स की पावर टू ज़ीरो हो गया, और एक्स की पावर टू ज़ीरो हो गया तो द्विघात कैसे बना, दो घात कैसे बनी, ठीक है। उसके बाद देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, द्विघात बहुपद, इसमें इक्वल टू ज़ीरो नहीं आता कभी भी। इनका डिफरेंस यही है कि अगर मैं बहुपद की बात कर रही हूँ तो इक्वल टू ज़ीरो कभी भी नहीं आएगा, और समीकरण की बात कर रही हूँ तो इक्वल टू ज़ीरो आएगा, ठीक है। मूल होते हैं इसके, जो आप वैल्यू निकालते हो एक्स की, वो उनको उनको बोलते हैं मूल, ठीक है। द्विघात बहुपद की घात आपको बता चुकी हूँ। उसके बाद क्या है, विविक्त कर। विविक्त कर किससे डिनोट करते हैं, डी से, और इसका फॉर्मूला क्या होता है, b square minus four a c, ठीक है। इसको हल करने की अलग बहुत सारी विधियां हैं। अब देखो ध्यान से, जो सबसे इम्पोर्टेंट जहाँ से क्वेश्चन आता है वो आता है मूल के प्रकार या प्रकृति, ये आपका इम्पोर्टेंट रहेगा। मूल के प्रकार, देखो मूलों की प्रकृति कैसी होती है, वास्तविक हो सकती है, असमान हो सकती है, वास्तविक हो सकती है, समान हो सकती है, या फिर वास्तविक नहीं होंगे। तो ये किस पे डिपेंड करती है, इसके ऊपर डिपेंड करती है। ये जो आपका है ना b square minus four a c, b आपके पास क्या है बच्चे, कोफिशिएंट ऑफ एक्स, यानी कि किसका गुणांक, एक्स का गुणांक, ठीक है। और ए आपका क्या है, एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है, किसका गुणांक, एक्स स्क्वायर का गुणांक, ठीक है। सी क्या है आपका, कांस्टेंट टर्म। कांस्टेंट यानी कि जो आपके पास मैथमेटिकल टर्म होती है ना, वन टू थ्री ऐसे, जो ये लास्ट में लिखा हुआ, ठीक है। अब जब इसमें वैल्यू पुट करोगे तो जब इसकी वैल्यू पुट करने पे जो आंसर आएगा वो आपका अगर जीरो से बड़ा आ जाए तो कैसे होंगे मूल, वास्तविक और असमान। जब इनकी वैल्यू, जब इसमें वैल्यू पुट करोगे, जब इसमें इसका मान रखोगे तो यहाँ से जो वैल्यू है जो अगर वो ज़ीरो के बराबर हो जाए तो कैसे हो जाएगी, वास्तविक और समान, ठीक है। जब आपके पास ये वैल्यू ज़ीरो से कम आए तो वास्तविक मूल नहीं होंगे, ठीक है। और निकालने के तरीके क्या हैं आपके पास, गुणनखंड विधि जो, जो कि आपको पता है, किसका, सर्वसमिकाओं का प्रयोग करके, मध्य पद का विभाजन करके। दूसरी बात, अगर इनसे भी नहीं होता तो कौन सा फॉर्मूला लगा के, द्विघात सूत्र, ठीक है, या फिर श्रीधराचार्य सूत्र, जिसका फॉर्मूला क्या है, minus b plus minus b square minus four a c under the root और बाई में टू है, ठीक है। ये फॉर्मूला आपने याद रखना है।
अब यहाँ से दो रूट निकले, एक तो माइनस करके और एक प्लस करके। देखो यहाँ मैंने क्या लिखा था, प्लस और माइनस, तो अलग अलग हो गए, प्लस वाला एक आ गया, माइनस वाला एक आ गया, ठीक है। ये ऑलरेडी बता चुकी हूँ, अगर जो विविध विविध कर है तुम्हारा ज़ीरो से बड़ा होगा तो मूल कैसे आएंगे, वास्तविक और असमान, बराबर होगा तो वास्तविक और समान होंगे, और अगर छोटा होगा तो वास्तविक नहीं होंगे, ठीक है। अब देखो आगे क्वेश्चन क्या दिए मैं, निम्न समीकरणों को, को गुणनखंड विधि द्वारा x के लिए हल निकालो। तो देखो बेटा, सबसे पहले आपके पास समीकरण ये है, इसमें क्या किया हमने, मध्य पद को क्या किया, अलग किया, तो इसको क्या लिख दिया, रूट छः एक्स रूट छः एक्स, ठीक है। तो इसको यहाँ से देखो तीन एक्स स्क्वायर, ये आ गया under root three under root two x, इसको लिख सकती हूँ ना, अंडर रूट छः का मतलब क्या है, वर्गमूल छः का मतलब क्या है, वर्गमूल दो गुना वर्गमूल तीन, ऐसे लिख सकती हूँ। ऐसे ही तीन को क्या लिख सकती हूँ, वर्गमूल तीन गुना वर्गमूल तीन, ठीक है। जब मैंने इसमें वैल्यू पुट की तो इन दोनों में से क्या कॉमन आया, वर्गमूल तीन, तो यहाँ क्या बचा, under root three x minus under root two, यहाँ से माइनस का अंडर रूट टू कॉमन लिया तो ये बच गया, ठीक है। तो आपके ये रूट्स आ गए। आगे देखो, अगले क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज करना है, स्टेटमेंट आपको ये दे रखी है दो एक्स स्क्वायर माइनस के ए एक्स और जमा एक्स ए स्क्वायर, तो ये आपकी गलत स्टेटमेंट है, थोड़ा सा प्लस माइनस में चेंज है, ये ठीक कर लेना, ठीक है। अब इसको भी क्या किया, मध्यपद को ब्रेक करके तोड़ के देखो यहाँ से ए एक्स को क्या लिख दिया, माइनस के प्लस के दो ए एक्स और माइनस के ए एक्स, तो यहाँ से देखो इन दोनों में से क्या कॉमन आ गया, दो एक्स, तो यहाँ बचा एक्स जमा ए, यहाँ से माइनस का ए कॉमन आ गया, क्या बचा, एक्स जमा ए, तो दो एक्स जब माइनस ए और दो एक्स प्लस ए, जब इनको रखा साथ में तो क्या आ गई एक्स की वैल्यू, एक तो आ गई माइनस ए, दूसरी आ गई ए जमा ए बाई टू, ठीक है। अगली में जो आपको दे रखा है इक्वल रूट्स का मतलब यहाँ पे क्या है, बराबर मूल, क्या दे रखा है बेटा, बराबर मूल, और बराबर मूल के लिए हमने क्या पढ़ा था, डी की वैल्यू किसके बराबर होगी, जी जीरो के, तो यहाँ पे डी की वैल्यू किसके बराबर हो गई, जीरो के। जब डी की वैल्यू जीरो के बराबर है तो डी क्या था मेरे पास, बी, बी का वर्ग घटा चार ए सी बराबर जीरो। तो यहाँ पे देखो मैंने बताया था एक्स स्क्वायर के गुणांक को ए बोलोगे, एक्स के गुणांक को बी बोलोगे और इसको क्या बोलोगे, सी। जब इसमें वैल्यू पुट की तो ये किसकी वैल्यू आ गई, के की, ठीक है। अगले में देखो क्या बोला गया है, अगले में आपसे पूछा ये गया जो आपका विविध कर है यानी कि डी है उसकी वैल्यू निकालो, ठीक है। तो जो देखो ध्यान से देखो, ये आपका ए, ये आपका बी और ये आपका सी। फॉर्मूला क्या होता है, B square minus four A C, B की वैल्यू ये हो गई, फोर ए सी की वैल्यू ये हो गई, इसमें पुट कर दो तो डी की वैल्यू आ जाएगी। आगे देखो अगले क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, इनको सोल्व करना है। एलसीएम लिया, सबसे पहले तो इसको करेक्ट करना, क्वेश्चन में दिया हुआ प्लस, प्लस नहीं होगा, यहाँ पे क्या आएगा माइनस, ठीक है। तो यहाँ से देखो क्या आएगा, x plus four x minus seven. जब इसका एलसीएम मैंने ये लिया, इसको इससे डिवाइड करूँगी तो एक्स प्लस फोर से एक्स प्लस फोर कट गया, क्या बचा एक्स माइनस सेवन, तो यहाँ क्या आ गया एक्स माइनस सेवन, बीच में माइनस का साइन, तो यहाँ क्या आ गया एक्स प्लस फोर, सेम तरीके से, ठीक है। अब ध्यान से देखो जब इसको सोल्व करूँगी, बाहर किसका साइन है, घटा का साइन है, तो ध्यान देना बेटा घटा का साइन क्या करेगा, इन दोनों साइनों को बदल देगा, जो प्लस का है उसको माइनस का, जो माइनस का है उसको प्लस का।
तो यहाँ से क्या बन जाएगा, माइनस एक्स माइनस फोर, तो माइनस ये कैंसिल आउट हो गया, क्या बचा यहाँ से माइनस के ग्यारह। जब इन दोनों को गुना करूँगी तो क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर, जब इसको यहाँ से इससे मल्टीप्लाई करूँगी तो माइनस का सात एक्स, इससे करूँगी तो प्लस का चार एक्स, और इसको इससे करूँगी तो क्या आ जाएगा माइनस का अट्ठाईस, ठीक है। तो ग्यारह से ग्यारह कट गया, यहाँ क्या बचा माइनस का एक, ठीक है। यहाँ पे मेरे पास क्या बचा माइनस का एक, ठीक है। तो जब मैं इसको इससे गुना करूँगी तो बन गया माइनस का तीस, और यहाँ पे माइनस का अट्ठाईस भी है। जब इसको इससे गुना करूँगी तो मेरे पास ये बन गया, ठीक है। ये माइनस का तीस जब दूसरी साइड जाएगा तो बेटा प्लस का हो जाएगा, और माइनस का प्लस का तीस और माइनस का अट्ठाईस कितना बढ़ गया, जमा दो, ठीक है। इसको किससे, वही आपका मध्य पद को क्या कर दूँ, तोड़ दूँ, तो क्या बन जाएगा आपका ये, ठीक है। अगले में देखो क्या दिया हुआ है, इसमें ये दिया है कि जो ये है, ये है, इसमें तो आपको किसकी वैल्यू निकालनी है, के की, ठीक है। ये दोनों एक ही क्वेश्चन के हैं। और दूसरी बात इसने बोली कि जो इसका जो मूल है वो आपके पास एक मूल दिया हुआ है माइनस पाँच, तो जब इसका मूल है तो इसमें क्या पुट कर सकती हूँ, एक्स की वैल्यू पुट कर सकती हूँ। तो जब मैंने एक्स को क्या पुट कर दिया माइनस पाँच, तो वो उसको ज़ीरो बना देगा, ठीक है। तो यहाँ से मेरे पास कितना आ गया, पी की वैल्यू सात आ गई, ठीक है। दूसरी कंडीशन इसने दी, जो इसके, इसके मूल है ना बच्चे, इस इक्वेशन के जो मूल है वो क्या है, बराबर है, वो मूल क्या है, बराबर। तो यहाँ पे लिखोगे अब p बराबर है सात, और यहाँ पे क्या आएगा आपका बराबर, मूल बराबर, क्या लिखोगे, मूल बराबर। अगर मूल बराबर है तो यहाँ पे देखो p को सात पुट कर दिया तो क्या बन गया, सात एक्स स्क्वायर जमा सात एक्स जमा के। तो ये कैसे, कैसा पोलिनो, कैसा आ गया आपके पास, द्विघात समीकरण आ गया। ये क्या बन गया, द्विघात समीकरण। अब जैसे ही द्विघात समीकरण बन जाएगा हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है मूल बराबर के लिए, B square minus four A C बराबर जीरो। तो यहाँ से मेरे पास क्या बन गया, बी स्क्वायर, बी की वैल्यू मेरे पास कितनी है बेटा, सात, ठीक है। ये बी है, ये आपका ए है और ये आपका सी है। जब इसमें मैंने वैल्यू पुट की तो ये बन गया सातों सत्तू उनचास, सात चौक अट्ठाईस, सात बाहर निकाल लिया, क्या बच गया सात माइनस चार के बराबर ज़ीरो। तो सात माइनस चार के ज़ीरो के बराबर आ गया, ये वहाँ जाके घटा हो जाएगा, माइनस से माइनस कट गया, तो के की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस सात बटे चार, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है, देखो ध्यान से इसको सोल्व करना है। इसको मैं उठा के यहाँ ले आई, माइनस का हो जाएगा, एलसीएम लिया यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, ठीक है। फिर जो बचा उसमें से माइनस कॉमन ले लिया, अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दी, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ, इसकी मल्टीप्लाई इसके साथ। आपको इसमें मध्य उसको जो पद है उसको तोड़ने की भी ज़रूरत नहीं है, आपके पास ऑलरेडी ऐसे आ जाएंगे। तो इन दोनों में से क्या कॉमन आया एक्स, इन दोनों में से क्या कॉमन आया बी। तो या तो x प्लस ए ज़ीरो होगा या x प्लस बी ज़ीरो होगा। तो x की वैल्यू माइनस ए आ गई, x की वैल्यू माइनस बी आ गई, ठीक है। तो ये थी आपकी worksheet number 84। I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.